इजरायली सेना का ग्राउंड ऑपरेशन पर बयान सामने आ चुका है। आपको बताएं, ग्राउंड ऑपरेशन की तैयारी पूरी है, इजरायली फोर्सेस के ऑफिसर्स ये कह रहे हैं और उन्हीं के हवाले से ये बड़ी खबर है। ग्राउंड अटैक में लाखों इजरायली सैनिक होंगे जो इस वक्त Gaza बॉर्डर पर मौजूद हैं। उन्हें बस एक ऑर्डर का इंतजार है और इसके साथ वो कूच कर देंगे। तो कैसे हैं हालात, देखिए डायरेक्ट वॉर जोन से हमारे एक्सक्लूसिव एडिटर जगविंदर पटियाल की रिपोर्ट, आप समझ जाएंगे कि इस वक्त Gaza पट्टी पर माहौल कैसा है।
Gaza पट्टी बॉर्डर के एकदम करीब इजराइल के अब उस इलाके में इस वक्त खड़े हैं जहां से सेना अपना साजो सामान लेकर बॉर्डर की तरफ बढ़ रही है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि बड़े-बड़े ट्रक्स के अंदर किस तरह से टैंक्स को ले जाया जा रहा है और ये तैयारी हो रही है फाइनल असॉल्ट की। और ये जो नाकेबंदी यहाँ आप देख रहे हैं ये इजरायली सेना है जो खाकी रंग की वर्दी में नजर आ रही है, ये इसरा-, इजरायली सेना है और इस पॉइंट के आगे किसी भी आम आदमी को जाने की इजाजत नहीं है। सिर्फ सेना, पुलिस और इंटेलिजेंस के वाहन ही आगे जा पा रहे हैं। लेकिन ज्यादातर जितना भी साजो सामान लड़ाई का होता है, जितना भी विध्वंसक सामग्री है, वो सारी इसी बॉर्डर से Gaza पट्टी की तरफ जा रही है। और जैसे ही फाइनल असॉल्ट का ऑर्डर मिलेगा तो ये सब टैंक्स, ये सब गन्स जो जा रही हैं, ये सीधे ग्राउंड से Gaza में प्रवेश करेंगे। अब तक की जो जानकारी है, Gaza में 2300 लोगों की जान जा चुकी है, ऐसा Hamas के जो नेता हैं और वहां की जो हुकूमत है उनकी तरफ से ये ऐलान किया गया है। और उत्तर Gaza का जो ज़्यादातर इलाका है उसको आम नागरिकों ने खाली कर दिया है और यही बात का इंतज़ार इजरायली सेना कर रही है। एक बड़ा मूवमेंट आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये इजरायली सेना का मूवमेंट है। और इस चौराहे के आगे ये देख सकते हैं आप, इधर टाइमिंग लिखी हुई है पीले रंग के बोर्ड के ऊपर, और ये टाइमिंग इस चीज़ की है कि कब बॉर्डर से आप आ जा सकते हैं, बॉर्डर की टाइमिंग को लेकर है। ये जो बस, प्राइवेट बस आप देख रहे हैं, ये सब बसें, इनमें आर्मी सवार है और आर्मी के लोग जो कि बॉर्डर की तरफ कूच कर रहे हैं। बड़े स्तर पर इन प्राइवेट बसेस में सेना को भर भर कर बॉर्डर तक लाया जा रहा है, टैंक्स को लाया जा रहा है, आर्टिलरी फायर के लिए जो साजो सामान इस्तेमाल होता है, जो विध्वंसक सामग्री इस्तेमाल होती है, उन तमाम चीज़ों को लाया जा रहा है और उन्हीं को यहाँ से बॉर्डर की तरफ जाने की इजाज़त दी जा रही है। जगह-जगह सैनिकों के लिए आम जो साधारण नागरिक हैं उन्होंने खाने पीने के सामान के इंतजाम किए हुए हैं और वो चीज़ें इनको रास्ते में सौंपी जाती हैं। जो ये बस सामने खड़ी है, आर्मी के जवान बात कर रहे हैं, इसके अंदर भी सैनिक बैठे हुए हैं और हम देख पा रहे हैं, लेकिन ब्लैक ग्लासेस होने के कारण बस के आपको नजर नहीं आ रहा है। लेकिन सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा किया जाता है क्योंकि यहाँ कासिम मिसाइल जो है उसका सबसे ज़्यादा खतरा रहता है। कासिम एक अनगाइडेड रॉकेट होता है और वो कहीं भी सीधा ऊपर जाकर फिर नीचे आके गिरता है। ऐसे में कहीं भी नुकसान हो सकता है। आपको एक चीज़ मैं दिखाता हूँ, ये आप देख रहे हैं ना नीले रंग का, ये ये इस तरह के सेफ हाउस यहाँ हर जगह बने होते हैं। कोई भी छोटा सा बस स्टॉप होगा, किसी का भी घर होगा, कोई भी इंस्टॉलेशन होगा, इस तरह के सेफ हाउस यहाँ बने रहते हैं। और जैसे ही 25 सेकंड का समय मिलता है, जैसे ये बस स्टॉप है, बस स्टॉप के बगल में बना हुआ है और ये आवाज़ आप सुन पा रहे हैं, तुरंत इसके अंदर चले जाते हैं और ये बेसमेंट में जाकर आदमी अपने आप को सुरक्षित कर लेते हैं। ये सेफ हाउस यहाँ पर एक तरह से कह सकते हैं कि कॉमन फीचर है। जहां भी कोई भी बिल्डिंग, कहीं भी आम लोगों के रुकने की जगह होगी, वहां पर सेफ हाउस आपको मिलेगा। और आमतौर पर लोग सेफ हाउस के आसपास इसलिए रहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर कोई भी रॉकेट आता है तो ये सेफ हाउस जो है ये सबसे सबसे बड़ी चीज होता है जो आदमी की जान बच जाती है जिससे। ये देखिए, ये गाड़ियों का काफिला लगातार बॉर्डर की तरफ बढ़ रहा है और इसमें तमाम में सैनिक सवार हैं। आगे आप देख सकते हैं कि ड्राइवर के सामने आर्मी के जवान जिस तरह से दिख रहे हैं, उन तमाम गाड़ियों को भेजा जा रहा है। बहुत बड़ा डिप्लॉयमेंट अब तक Gaza पट्टी बॉर्डर पर हो चु-, हो चुका है और इसकी संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। हम एक बार फिर आपको बता दें, इस वक्त हम मौजूद हैं इजराइल Gaza बॉर्डर के एकदम करीब और इजराइल Gaza बॉर्डर के आसपास की एक्टिविटीज आप देख सकते हैं किस तरह से सेना के वाहन, सेना की गाड़ियां और सैनिक बड़ी तादाद में जा रहे हैं Gaza बॉर्डर की तरफ, क्योंकि जो ग्राउंड ट्रूप्स ने मूव करना है Gaza में वो घड़ी आ चुकी है। हालांकि जिस तरह से ही आखिरी आदेश आएगा, ये तमाम ट्रूप्स जो हैं वो Gaza बॉर्डर की तरफ प्रवेश करेंगे और इस पॉइंट के आगे किसी भी सिविलियन या मीडिया के जाने की मनाही है। लिहाजा यहाँ से आगे एक तरह से कह सकते हैं नो मैन लैंड है और वहां अगर होगा कोई तो सिर्फ आर्मी होगी, क्योंकि बहुत करीब है Gaza बॉर्डर और इसके इस, इस, इसीलिए वो रॉकेट सारे तमाम जो हैं वो इन इलाकों में आते रहते हैं। लिहाजा आर्मी इसके आगे जाने की किसी को इजाज़त नहीं दे रही है। और जितनी भी किलिंग हुई है, Hamas के आतंकियों ने जितने भी लोगों को निशाना बनाया है, वो सब एरिया यहीं से शुरू होता है। इसी वजह से यहाँ सख्त पहरा रखा गया है कि कोई भी आदमी अब उस तरफ ना जाए। अगर Hamas की तरफ से जो भी रॉकेट या जिस तरह से उनकी सर्वेलेंस रहती है वो टारगेट करते हैं तो इन्हीं इलाकों को ज्यादा टारगेट करते हैं। कैमरामैन मनीष कुमार के साथ Jagvinder Patial, ABP news, Israel Gaza border.
ABP news आपको रखे आगे।